देश की नई संसद में पहली बार सांसद के रूप में पहुँचे सपा मुख्या खिलेश यादव ने बधाई देने के बहाने नए स्पीकर ओम बिरला पर करारातंच कस दिया शुब कामनाईं देते हुए अखिलेश ने कहा आप लोकतांत्रिक न्याय के मुख्या न्यायधिश के रूप में बैठे हैं आपसे आशा है कि किसी जन प्रतिनिधी की आवाज को दबाया नहीं चाए और नहीं निसकाशन जैसी चीजें हमें ठेश पहुँचाएं आपका अंकुष विपक्ष पर तो रहता है ही लेकिन आपका अंकुष सत्ता पक्ष पर भी रहे गौर्टलब है कि पिछले लोकसभा के दुरान हंगामा करने वाले तमाम विपक्षी सांसदों को ओम बिर्ला ने सदन से निशकाशित कर दिया था इसमें TMC सांसद महुआ महुईत्रा समेथ अनेक सांसद शामिल थे इन कारवाईयों को ध्यान में रखते हुए अखिलेश यादव ने सदन में कहा हम आपके हर नयाय संगत फैसले के साथ खड़े हैं मुझे उमीद है कि आप जितना सत्तापक्ष को मौका देंगे उतना ही विपक्ष को भी मौका देंगे आए सुनते हैं अखिलेश यादव ने क्या कुछ कहा श्री अखिलेश यादव जी लोकसवा के नव निर्वाचित अद्देश जी को मैं बहुत बहुत बढ़ाई और शुबकामनाए देना चाहता हूँ जहां बढ़ा मन्ती जी और हमारे साथी लीड और पॉजिशन नी आपको बढ़ाई दी है वहीं मैं भी उनसे जुड़ करके आपको बढ़ाई देना चाहता हूँ आप इस सदन के स्पीकर दुबारा चुने गए हैं आपके पास पास साल का जहां अनुभव रहा है वहीं आपके पुराने और नए सदन का भी आपको अनुभव रहा है मैं अपनी तरफ से जिस पत पर आप बैठे हैं इस से बहुत दौरफ सारी पनप्राएं जुड़े हुई हैं और हम सब यहीं मानते हैं कि बिना भी धवाब के आगे बढ़ेगा और लोग सबा के अधेश के रूप में आप हर सांसत और हर दल को बरावरी का मौका और सम्मान देंगे निस्पक्षता इस महान पद की महान जिम्मेदारी है आप लोगतांतिक न्याय के मुख न्यायदीज की तरह बैठे हैं हम सबकी आप से अपिक्षा है कि किसी भी जन प्रदिनेदी की आवाज दवाई न जाए और नहीं निस्कासन जैसी कारवाई दुबारा सदन की गरिमा को ठेस पहुचाएं आपका अंकुष बिपक्ष पे तो रहता ही है लेकिन आपका अंकुष सत्ता पक्ष पे भी रहे अद्धेश मौदेश आपके इसारे पर सदन चले इसका उल्टा नहो हम आपके हर नियाई संगत फैसले के साथ खड़े हैं मैं एक बार फिर आपको इस अद्धेश पत पर बैठने के लिए बहुत बहुत बथाई देता हूँ मैं सदन में पहली बार आया हूँ ये नए सदन में मुझे लगा कि हमारे स्पीकर की कुरसी बहुत उची होगी क्योंकि मैं जिस सदन को छोड़ के आया हूँ अद्धेश जी उसकी कुरसी बहुत उची है मैं अद्धेश जी किसको कहूँ कि ये कुरसी और उची हो जाए जहां ये नया सदन है वही मैं आपकी पीट के पीशे देख रहा हूँ पत्थर तो सही लगे हैं सब कुछ अच्छा लगाए लेकिन कुछ दरार में मुझे कुछ सीमेंट अभी भी लगा दिखाई दे रहा है अद्धेश मौद है मुझे उमीद है कि आप जितना सत्ता पश्च का सम्मान करेंगे उतना ही विपख्ष का सम्मान करकर के हमें भी अपनी बात रखने का मौका देंगे मैं आपको बढ़ाई देता हूँ शुक्तान ने देता हूँ हर तरीके साथ आपके साथ है बहुत धन्यवाद